स्वागत है आप लोग का इंकम टेक्सी एक और नहीं कलास में आज हम लोग देखेंगे इंकम फ्रॉम हाउस प्रोपर्टी का कोश्चन फाइब ठीक है इससे पहले चार कोश्चन करवा दिया हूं लिंक डिसक्रिशन में जाकर चेक कर देना ठीक है और चैनल पर नहीं हो तो को सब्सक्राइब करो सपोर्ट करो इस चैनल को ठीक है तो यहां देखो मिस्टर राम ओने हाउस पॉपर्टी ठीक है राम एक हास पॉपर्टी का मालिक है इस एन्नोल लेटिंग अच्छे ठीक है एन्नुल लेटिंग वेल्यू कितना दिया हुआ असी है तो सरी का क्या रेंट बहुती मज़ेदार कोश्चन है क्योंकि इस कोश्चन में पहली बार आपन इंकम फ्रॉम हाउस पोपर्टी ने सीखने जा रहे हैं अभे आशेस्मेंट यग सकता आप अब देख रहे हो तब का अशेस्मेंट यह यह तो पुराना ओल्ड बूक है तो और का दिया हुआ असे समेंट भी किस और बार में बार व्लाय किसी को बार आपना मकान या लेंगे पर मंत ठीक है एक lange COP फॉल्वियंग प्रमण सीक उसने इक्सम्न जैसे मिनिजिपल टेक्स कटे रुपए यानि मालिक ने थीक एक्सपैस पूरी कवरी रेंट छाहा हुं यानि कोई रेंट ٹर्वार करने के लिए कुछ करचा करना हो कि दैने हो मिलने से रहा ठीक है में डिडेक्शन हम लोग मिनिसीपल टेक्स पढ़े हैं कि भाई MT मिनिसीपल टेक्स का डिडेक्शन मिलता है यह दोनों का नहीं मिलता है यह दोनों बेवकूप बनाने के लिए जूट मुटका चलो तब बोलता है हाउस प्रपर्टी वेकेंड फर वन मंदी यह देखो सबसे बड़ा खेला तो यहां हो गया ना भाई खेला हो वे क्या हुआ कि एक महिना खाली यानि वो 11 महिना ही रहा वो बंदा 11 महिना ही रहा यानि कि उसका एक्चुल एन 11 गुने साथ हजार आएगा नकी 11 अब बोलता है उसका निकालो इंकम फ्रॉम हाउस प्रपर्टी आओ देखते हैं अपने को निकालना कम्प्यूटेशन अब इंकम अंदर हेड हाउस प्रपर्टी ऑफ एससमेंट यह जो आपका है एक्सपेक्टर रेंड कोर्चन में दिया हुआ था असीजा रूपिया एक् सब्सक्राइब तो अब आप बोलोगे सर जी अपने को निकालने का मने बोला हाँ जी इन दोन में ने कंपेर किया तो वी चेवरीश हायर सर असी हजार है असी ज़लिःए लिख दो सर आपने 77,000 लिखा आपने गलत लिख दिया नहीं बैं मैंने गलत नहीं लिखा जब इस से पहले वाला कोशन मैंने चार नंबर में आपको इमानदारी दिखाने को सिस्किती इसको बारस से गुना करके लेकिन उस वग मैंने आपको पूरा एक्स्प्रेन नहीं कि वहां जरुवत नहीं था बट यहां जरुवत है तो मैं आपको यह बोलूँगा जब भी वेकन का केस कर साए और एक्सप्रेके रिंड में ईक्षे लन्म आप आओ तो आओ अपनी इमांदारी को चेक जीए करो यहनि कि इसको ग्याल एसने रिखो बट इसको बारस से थुड़ा बाजू में जाकर बार एसनी र से गुना कर दो क्या परिमांदार हो कि नहीं मतलब मैं मैं बताता अगर वो वेकेंड नहीं करता तो 12 महिना का पैसा आटा कितना आता साथ है या गुने बाड़ा करो कितना आता है 84 हजार रुपिया ओ माई गॉड़ 84 लिएकर आगर वो बंदा नहीं भागता न तो आप सरकार को कितना रुपिय देता यानि आप इमानदार हो सरकार समझ जाया कि यू आड़ है इमानदार तो इसलिए हम क्या करेंगे वीचेवरिज लूवर यानि कि तो आप 84,000 यहां लिखते हैं तो 84,000 लिखते तो वीचे बड़ी हायर हो जाता यानि आप तो इमांदर हो न एक्सपेक्टर रेन तो इतना इस सरकार तो चाहिए थे आप लिख क्या ना देखो पढ़ो वे रेलेटाट प्रपर्टी वेकेंट लेटाउट प्रपर्टी का मतलब होता है लेटाउट प्रपर्टी उसको करते हैं जिसमें भारेदार बैठा हुआ है भारा लगा हुआ है वह घर हो ठीक है फॉर ए पार्ट ऑफ ए इयर एंड ओइंग यह लिखा उखो यह अग ओध जाता नहीं आता तो आपका एकस्पेक्टर रेन्ट जाता नहीं आता तो आपका एक्सपेक्टर रेंट यह भी हो जाता लेकिन 12 से गुना करने पर आप सरकार को 84 रुपिया दिखाते ना अगर वो बंदा नहीं भागता तो 84 रुपिया दिखाते तब इसलिए आपका जो है यार जो है एक्सपेक्ट एक्चुल रेंथी जिए भी बन जाएगा समझ मैं अगर अगर अस्तिय जासे कम होता 12 से गुना करने के बाद भी अगर अस समझो जब भी वेकेंसी का केस होगा तो जो वे एन्युल जो मंथली इंकमें उसको गुना करना किस से गुना करना उसको 12 से गुना करना और जब 12 से गुना करने पर वो इससे कम आ रहा है तो इसको ही जो है इसको ही जो है जिए भी ले लेकिन अगर वो 12 से गुना करने पर इससे ज़्यादा रहा एक्स्पेक्टेर है तो उसको क्या कर देने का तो एक्चुल लेंट यहीं जो है आपका जीए बन जाएगा भी से ज़्यादा मैंने समझा सकता मैंने पूरा जीजान लगा दिया नहीं समझ मैं तो वीडियो को पॉस्ट करो और पीछे जाकर देख लो तो अब समन मआ dzisiaj कि लोवर को ही क्यों झिए िसलिए क्यों कि हूंकि क्योंकि क्यों बखनिक के करण हमारा एक्टनसी करण हमरा जो श incarcer कम है इसलिए हमारा एक्ट्सी भी हो जाएगा उसके बापी क्योंग खर्चाने गटेगा तो एनवर्यूउ आगया ठीक है अब आजाओ अब उसके बाद डिय्リेक्चन मिलया क्योंकि अपन अनल विल्जु नेत अनल वैल्जु को बार अपन डिय्रेक्षन देंगे तभी जाकर अपना टूता मिंकम निकलतार तो डियरक्षन दो प्रकार को दे दिए तो आपका आगया income from house property केतना 48,300 ठीक है और यह प्रोवीजन जो है चिपका कहाना वर्किंग नॉरवन में एक्जाम में अगर आएगा इस टाइब का कुशन ओबेसी बात है वेकेंसी का जब भी कुशन आए इसको चिपका कहाने का ठीक है और समझ गया ना समझ एगया सर्द से उपर वहाला कोश्शन जो ता कि छारद नंवर वहाँ वेकेंसी था लेकिन आपंगर ने यह नहीं पताए वहां मैंने वेश्ट किया इस पर आप लोग को समझाने के लिए ठीक है आई होप समझ में आगया होगा ठीक है इंपोर्टन कोश्चन है और मैं इसे वी वी आई कोश्चन के अंतरगत मैं इसे रखोंगा ठीक है सब करवा दिया है यह देखो एंसर और तालीस है तीनसो चलो ठीक है इससे पहले का जो कोश्चन है लिंक डिस्क्रिशन देदूंगा जाके देख लें सेलरी का बहुत सारी कोश्चन में ने करा रखा उसका भी प्लेलिस्ट का लिंक डिस् स्क्रिशन में हैं थैंक्यू बड़ी मच्च अ